नमस्कार दोस्तों, श्री के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं डॉक्टर आनंद। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ xanthelasma के बारे में। आपने अक्सर देखा होगा मेल और फीमेल दोनों में ही, बट स्पेशली फीमेल्स में कि आपने देखा होगा कि आंखों के आसपास कुछ येलोइश या वाइटिश सा स्पॉट बन जाता है आंख के कोने साइड में, मैक्सिमम टाइम आपने देखा होगा, और इसे ही बोलते हैं xanthelasma. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये xanthelasma क्या होता है, क्यों हो जाता है, इसका कारण क्या है और मेल और फीमेल में महिलाओं में ये ज़्यादा देखने को क्यों मिलता है। और आखिर में हम बात करेंगे कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट Homeopathic Medicine जो इस xanthelasma पर काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ अगर आप अपने लिए या अपनी फैमिली में किसी के लिए भी किसी भी तरह का ट्रीटमेंट या इलाज करना चाहते हैं हमारी क्लिनिक से, हमारी क्लिनिक का number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चलिए ये बात कर लेते हैं ये xanthelasma क्या होता है। सबसे पहले आप कुछ पिक्चर्स देखिए, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ, पिक्चर्स देखिए और इस पिक्चर से आपको साफ हो जाएगा कि आंखों के बीच, यानी कि हमारी ये दोनों आईज है उसके कॉर्नर पे, चाहे मीडियन साइड या लेटरल साइड, दोनों ही साइड में आपको अगर वाइटिश या येलोइश कलर का स्पॉट दिखाई दे जो कि सॉफ्ट हो, जिसमें किसी तरीके का पेन ना हो, यानी कि पेनलेस हो, अगर इस तरीके के स्पॉट दिखाई दे रहे हैं तो ये xanthelasma कहलाता है। ये पेनलेस रहता है, यानी कि बिना दर्द के रहता है और वाइट और येलोइश कलर का रहता है। कुछ लोगों को सिंगल साइड में होता है बट ये बहुत कम देखने को मिलता है, बट बायलेटरल यानी कि दोनों आंखों में इसका स्पॉट आता है, ये मैक्सिमम टाइम देखा जाता है। कॉमनली इसको लोग बोलते हैं कि जब बॉडी में कोलेस्ट्रॉल के लेवल ज़्यादा बढ़ जाता है तब ये हो जाता है। पर अगर हम इसके causes की बात करें तो कोई भी फिक्स्ड कॉज नहीं है, यानी कि कोई भी फिक्स्ड कारण नहीं है, पर ये कुछ कारण जिसको हम कंसीडर कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट, जैसे मैंने बताया कि अगर शरीर में या ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो हमें ये स्पॉट देखने को मिल सकते हैं। नंबर टू, जेनेटिक। अगर आपके माँ बाप में ये xanthelasma हुआ है तो ये आपको भी हो सकता है, इसकी चांसेस रहते हैं। नंबर थ्री, अगर आपकी लाइफ स्टाइल सही नहीं है, खाना पीना सही नहीं है, तो भी आप देख सकते हैं, खासतौर से ओबेसिटी यानी कि जिसको मोटापा ज़्यादा है उनमें ये ज़्यादा देखने को मिलता है। अब हम बात करें कि मेल और फीमेल में महिलाओं में ज़्यादा देखने को क्यों मिलता है।
क्योंकि जैसा कि हम पुराने समय से देखते हुए आ रहे हैं, इस समय तो ज़माना चेंज हो चुका है, बट पहले के ज़माने में मेल और फीमेल दोनों का कार्य आप, आपस में डिवाइड था। मेल्स हमेशा घर के बाहर काम करते थे और फीमेल्स घर के अंदर काम करती थी, इसलिए मेल की कुछ न कुछ एक्सरसाइज चलने फिरने घूमने से हो जाती थी, बट महिलाओं के घर में काम करने से उतनी ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं हो पाती थी। और इसी वजह से पुरानी जो भी महिलाएं हैं जो एजड हो चुकी हैं, फिफ्टी सिक्सटी के आसपास है, आप देखेंगे कि उनके आंखों के आसपास दोनों साइड में ये स्पॉट देखने को ईजिली मिल जाते हैं। अब हम बात करें कि हम किस तरीके से जान सकते हैं कि इसका कारण कोलेस्ट्रॉल है। इसके लिए हमें कुछ ब्लड टेस्ट कराने पड़ेंगे, जैसे कि नॉर्मली आप एक सीबीसी या एक ईएसआर करा सकते हैं, जिससे कि हमें पता लग सके कि आपके ब्लड जो है काउंट क्या-क्या आ रहे हैं। नंबर टू, आप करा सकते हैं अपना लीवर फंक्शन टेस्ट, जिसमें कि हमें एसजीओटी और एसजीपीटी ये दोनों ही देखने को मिल सकते हैं, यानी कि गुड कोलेस्ट्रॉल और बैड कोलेस्ट्रॉल के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तीसरा टेस्ट हमें कराना है लिपिड प्रोफाइल का, जिससे कि हमें पता लग सके कि बॉडी में कितना कोलेस्ट्रॉल है, किस तरीके से बढ़ रहा है और हमें किस तरीके से इसे कंट्रोल करना है। चलिए बात कर लें हम इसके symptoms के बारे में। तो जैसे मैंने बोला, ये बायलेटरल सॉफ्ट टिश्यूज़ की तरफ आपको देखने को मिलेंगे आंखों के आस और पास, मेनली मीडियन यानी कि बीच की तरफ, नाक की तरफ आपको देखने को मिलते हैं। दूसरा, ये पेनलेस होते हैं, यानी कि इनमें कोई भी दर्द नहीं रहता, सॉफ्ट बने रहते हैं ये। नंबर थ्री, ये कुछ लोगों को वाइटिश यानी कि सफ़ेद कलर का दिखाई देता है, मतलब सफ़ेद कलर का निकलता है, और कुछ लोगों को येलोइश यानी कि पीले कलर का निकल जाता है। बात करें अगर हम इसमें हम कौन कौन सी Homeopathic Medicine को यूज़ कर सकते हैं, तो सबसे पहली मेडिसिन आती है कैलोस्टिनम, जो कि कोलेस्ट्रॉल को कम करती है हमारे ब्लड में। तो ये एक ट्राइचुरेशन फॉर्म में मेडिसिन आती है, आपका कैलोस्ट्रिनम थ्री एक्स या सिक्स एक्स फॉर्म में आपको मिल जाता है, और दो दो टैबलेट दिन में दो से तीन बार अगर हम लेते हैं तो ये हमारे बॉडी में कोलेस्ट्रॉल को लेवल को कंट्रोल में रखता है, जिससे कि ये xanthelasma है ये भी कंट्रोल में आ जाता है। नंबर टू की मेडिसिन की बात करें, दूसरी यानी कि दूसरी मेडिसिन की बात करें तो आता है नेट्रम म्यूर। नमक से बनी हुई एक Homeopathic Medicine है, बायोकेमिकल मिल जाती है, पर हम होम्योपैथिक पोटेंसी मिलेंगे थर्टी या टू हंड्रेड में हम दो दो वो या छः छः गोली लेंगे दिन में दो से तीन बार, तो ये भी xanthelasma पर काफ़ी अच्छा वर्क करता है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है आपकी थूजा। थूजा जो एक, एक एंटीसाइकोटिक मेडिसिन है, शरीर में किसी भी तरह का उभार आ रहा है, किसी भी तरह की ग्रोथ बन रही है, उसको बुलाने का काम करता है, तो वहाँ पर ये भी काफ़ी अच्छा वर्क करेगा। अगेन छः छः गोली या दो दो बूंद अगर आप लेंगे दो से तीन बार तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलने वाले हैं। नेक्स्ट मेडिसिन आती है आपकी साइलेशिया।
बॉडी के अंदर किसी तरह का एक्सेस कोई प्रोडक्ट आ गया है, कुछ एक्स्ट्रा आ गया है, तो उसको निकालने का काम करती है साइलिशिया। साथ ही साथ शरीर के अंदर कोई गांठ बन गई है या कोई टिश्यू एकोमुलेशन हो रहा है, वहाँ पर भी साइलिशिया काफ़ी अच्छा वर्क करती है। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन आती है आपकी एंटीम क्रूड। इसको हम हायर पोटेंसी में लेंगे, वन एम पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। डेली बेसिस पे छः गोली दिन में एक बार या दो दो बूंद दिन में एक बार मॉर्निंग में लेंगे तो हमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। और इस मेडिसिन का मेन कॉज होता है कि जो ये टिश्यूज़ हैं ये हार्डर हो जाए, यानी कि थोड़ा से टाइट हो जाए, कठोर हो जाए और लंबे समय से है, तो यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी मेडिसिन के बारे में अच्छे से जानकारी जो मैंने बताई वो मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिए अपने सभी फैमिली ग्रुप्स पे, फ्रेंड्स के साथ या जिनको भी ये xanthelasma की समस्या हुई उनके साथ, ताकि वो इस वीडियो के माध्यम से इन मेडिसिन के बारे में जान सकें और एक प्रॉपर मेडिसिन ले करके अपना ये समस्या है उसको जड़ से ठीक कर सकें। साथ ही साथ अगर आपको xanthelasma की समस्या है और आप प्रॉपर ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं हमारी क्लिनिक से हमसे बात करके, हमारे क्लिनिक के number nine three zero five zero two four two nine one पे कॉन्टैक्ट करके अपने लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट और अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि आपको जब भी कोई नया वीडियो हम डालें आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ आपको साइड में एक वीडियो दे रहा हूँ, ज़रूर देखिए, आपकी हेल्थ के रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो मैं डॉक्टर आनंद मिलता हूँ आपसे इसी तरह की अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।